तो हेलो जी नमस्ते, कैसे आप सब। चलो आज फिर से केक बना करके आप लोगों को मैं दिखाऊंगा, लेकिन आज वाला जो केक बना रहा हूँ ना, कोई भी बना सकते हैं, मतलब आप भी आराम से बना सकते हो बिना टेंशन, और प्लस देखने में भी लगभग ठीक ठाक ही है, बाकी वो तो आप लोग बताना। तो फाइव के जी का केक बनाऊंगा आज जो मैं बनाने वाला हूँ, लेकिन कस्टमर मेरे को फ़ोटो ला करके दिया था उस टाइम पे, उनको बोला भी कि आप चाहो तो दूसरा बनवा सकते हो, क्योंकि एनिवर्सरी के लिए उनको केक चाहिए था, इससे बेहतर केक मतलब मैं बना करके दे सकता था। और मैं बोला भी कुछ अगर फ़ोटो आपको दूसरा चाहिए तो देख लो। कस्टमर बोले नहीं मेरे को यही केक चाहिए। मैं बोला ठीक है भाई, आप यही केक आप रख लो, कोई दिक्कत नहीं, आपका मर्जी। मेरे को था कि मैं अगर आपको अच्छा से अच्छा दे सकता हूँ, इसलिए मैं आपको बताया। और वैसे भी होता है ना कभी कभी, जैसे कुछ केक्स रहता है सिंपल, लेकिन हाँ देखने में बहुत अच्छा लगता है, मतलब ज़्यादा डिज़ाइन उसमें नहीं रहता है, लेकिन अगर देखें तो बहुत अच्छा दिखता है। वैसे ही ये वाला भी है, लेकिन बहुत अच्छा का तो मुझे नहीं पता, बट इसमें डिज़ाइन क्या था वो मैं आगे आप लोग को बता देता हूँ। ये देख सकते हो वाइट से इसका मैं पूरा अच्छे से मतलब आइसिंग कर दिया, उसके बाद इस तरह से डॉट डॉट लगा दिया, ये देख सकते हो। उसके बाद चम्मच या फिर आइसिंग नाइफ रहता, उसके सहारे आप इस तरह से ऊपर की तरफ मतलब क्रीम खींचते चले जाना, या फिर चाहो तो आप कोई ब्रश से भी कर सकते हो, लेकिन ब्रश से नहीं होगा, चम्मच वगैरह या फिर कोई छोटा चीज़ से मतलब इस तरह से डिज़ाइन दे सकते हो इसमें। और ये वाला कलर जो बनाया हूँ ब्लू और ग्रीन ऐड करके, लगभग लोगों को पता भी होगा। तो ये देख सकते हो हो गया। एक दूसरे के ऊपर इसमें स्टेप भी इसका मैं रख चुका हूँ। उसके बाद बेस फिनिशिंग कर देंगे सेम कलर से, ताकि थोड़ा केक मतलब और भी देखने में अच्छा लग जाए। और प्लस क्रीम भी थोड़ा मेरे पास वही बचा था, इसलिए उसी क्रीम से बेस को भी फिनिशिंग पूरा इसका मैं दे दिया हूँ, ये देख सकते हो। बेस फिनिशिंग करने से फ़ायदा होता है, मतलब केक तो अच्छा दिखता है सो तो दिखता ही है, प्लस नाम वगैरह भी लिख सकते हो आप, चाहो तो कुछ मतलब डिज़ाइन भी दे सकते हो। और नीचे हमें फ्लावर भी इसमें ऐड करके रखना है, तो इसकी वजह से बेस हमें फिनिशिंग करना पड़ गया इसमें। केक तो पूरा कंप्लीट हो गया, तो चलो अब इसमें हमें फ्लावर बनाना है, तो वो भी मैं बना करके आप लोगों को दिखा देता हूँ। लेकिन आज जो मैं फ्लावर बनाऊँगा वो दो कलर में मतलब रहेगा, ठीक है। और इस तरह से कलर बनाने के लिए बहुत से जने को बहुत प्रॉब्लम होता है, और अगर आप लोग को भी होता है तो कमेंट में बताना। मैं सेपरेट फ्लावर का वीडियो आप लोग को मैं स्टार्टिंग से मतलब इस तरह से कलर आपको कैसे बनाना है, किस तरह से निकलेगा, मैं आपको वीडियो बना करके दे सकता हूँ, ठीक है। फिलहाल आप इसमें देख सकते हो फ्लावर किस तरह से बना रहा हूँ, जो कि आर इलेवन नोजल से हमें बनाना था, ठीक है। तीन फ्लावर बना करके दिखा दी हूँ, लेकिन मेरे को ऐड इसमें ज़्यादा करना है, तो सिंगल सिंगल फ्लावर इसमें दो दो या तीन तीन जितना चाहो आप ऐड कर सकते हो, ठीक है। मैं इसमें दो दो फ्लावर इसमें रखा हुआ था, तो मैं दो दो रख दे रहा हूँ, ये देख सकते हो। तो लेकिन थोड़ा बड़ा साइज़ पे है, छोटा छोटा नहीं है, ठीक है। फ्लावर सेट होने के बाद में इसमें हमें पत्ता लगाना था ग्रीन कलर से, इसका देख सकते हो साइड साइड से पत्तियां इसमें लगा दी हूँ। और बाकी जो नॉर्मल स्प्रिंकल्स रहता ना, मतलब वाइट वाला स्प्रिंकल्स रहता ना छोटा वाला, वो पूरा केक में हमें इसमें डाल देना है। लेकिन बड़ा छोटा करके डाल देते तो थोड़ा सही देखने में लग सकता था, लेकिन जो बारीक वाला है वही वाला पूरा इसमें मतलब छींट देना है। ऐसा ही कोई मतलब इसमें तरीके से या डिज़ाइन से लगाने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो बस इतना ही था ये वाले केक में, और कुछ तो इसमें ज़्यादा डिज़ाइन था नहीं, और सिंपल सा केक था, मैं आपको बताया ना पहले ही, पता नहीं आप लोग को अच्छा लगा या नहीं, बट सिंपल में था, इसकी वजह से आप लोग के साथ शेयर कर दिया। कुछ मेरे पास टैग्स पड़े थे, पहले तो ये सेट कर रहा था, ये नहीं समझ में आया, फिर दूसरा ये वाला सेट कर दिया, ठीक है। तो कैसा बना एक कमेंट करके फिर भी ज़रूर बताना, अच्छा ख़राब जो भी लगा।